एक तरफ तमाम राजनीतिक दल राम के नाम पर हिंदू मुस्लिम को बाटने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे तो वहीं दूसरी और बुलंद शहर में हिंदू समाच के लोगों ने शिम मंदिर और धरम शाला में नमाज पढ़ने की इजाज़त दे कर सामप्रदाइक सोहार्थ की मिसाल पेश की है आपको बता दें कि इन दिनों जिले में मुस्लिम समाच के लोगों का एक बड़ा धार्मी कायोजन तबलिगी इस दिमा चल लहा है जिससे देश विदेश से लाखों की संख्या में लोग हिस्सा लेने के लिए आ रहे हैं ऐसे ही कुछ अकीदत मन्दों को जब बुलंद शहर के जैनपुर ग्राम से गुजरते वक्त नमाज पढ़ने के लिए साफ जगा की जरुवत पड़ी तो इस गाउं के हिंदू समाश के लोगों ने उन्हें मंदिर प्रांगरण में ही सभी सुविदाएं उपलब्द कराने के बाद मंदिर में ही नमाज पढ़ने की इजासत भी दी जिसके बाद नमाजियों नमाज अदा कर अमन और शांती की दूआ मागी है और भगवान की बगवान है उसमें कोई भगवान तो नहीं हो सकते ना वो तो यह ही है तो फिर हम इस तरह समाज में एक भाई-चारे का संदेश जा इसलिए हमने शुकिर्टी दे थी कोई बात नहीं है इससे हमें कोई किसी तरीके की परिसानी नहीं है उसमें सिर्फ यह है कि हमें तो मुखबत यी इवादत है और इवादत ही मुखबत है बस भाई-चारे इसमें हम हर तरीकेसे उनके साथ हैं सहयोग में है, कोई दिका वहीं हिंदू समाच के लोगों द्वारा मुस्लिम एक तक इस नजीर की लोगों ने जम कर तारीफ की इस तरहा की नजीर से हमारे राजनीती दलों और समाच को बाटने वाले लोगों को सबक लिना चाहिए पंजाब के सिरी टीवी के लिए बुलंद शहर से एकबास सैफिक रिपोर्ट